जून में कई एरलाइन्स कम्पनियों ने लो फेयर लागू किया था जिसमें कई शहरों तक जाने का किराय काफी कम हो गया और लो फेयर लागू होने पर फ्लाइट से ट्रावल करने के किराय में 15 से 20 पीसेदी की कमी आई थी साथ ही लो फेयर करीब एक महिने तक ही लागू रहना था लेकिन अब इसे एक महिने तक बढ़ा दिया गया है यानि कि अगस्त के लास्ट वीक तक एरलाइन्स में कम किराय में सफर किया जा सकेगा और सबसे बड़ी बाद तो यह है किराया ट्रेन के ट्रेवल के समान ही होगा यानि अगर आप ट्रेन के एसी कोश में ट्रेवल करने का प्लैन बना रहे हैं तो एसी कोश के समान किराय में आप फ्लाइट से ट्रेवल कर सकते हैं अब आपको बताते हैं कि कहां पर कितना किराया देना होगा 17 अगस्त को मुंबई से जैपुर के लिए इंडिगो की फ्लाइट का किराया 3590 से 3922 के बीच होगा Air India Express का किराया 3921 और विस्तारा का किराया 4476 होगा जो मुंबाई से जैपूर के लिए ट्रेन की एसी कोस से सस्ता है 17 अगस्त को पूने से जैपूर के लिए इंडीगो की उडान का किराया 4635 रुपए होगा जबकि एर इंडिया एक्सप्रेस का किराया 4835 रुपए होगा स्पाइस जेट एहमदाबाद से जैपूर के लिए 4206 रुपए और एयर लाइन्स एयर दिल्ली से जैपूर के लिए 1,964 रुपए में टिकट उपलग्द कराई जाएगी एयर इंडिया एक्सप्रेस 2,199 रुपए और इंडीगो 2,259 रुपए का किराया लेगी अब आपको बताते हैं कि 11 से 18 अगस्त के बीच में कित्ता किराया लगेगा और कहां पर सबसे कम किराया लगेगा दिल्ली से भोपाल 2,749 रुपए भोपाल से दिल्ली 3,529 रुपए राइपूर से भोपाल 4,581 रुपए भोपाल से जैपूर 4,801 रुपए एहमदाबाद से भोपाल 3,262 रुपए भोपाल से एहमदाबाद 3,462 रुपए भोपाल से बैंगलूरू 5,465 रुपए दरसल कॉलकता और बैंगलूरू को अगर छोड़ दें तो अन्य शेहरों का किराया काफी कम हो गया है दिल्ली और मुंबई से जैपूर आने वाली फ्लाइट्स का किराया तो ट्रेन के फॉस्ट एसी क्लास कोच के बराबर ही है किराया बराबर है लेकिन ट्रेन के वजाए फ्लाइट से ट्रेवल करने में बहुत कम समय में आप अपनी डेस्टिनीशन तक पहुँच सकेंगे ऐसी ही खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें दासूर धन्यवाद